बॉयकॉट ट्रेंड को लिकर बिग बी ने लिखी ये बात बूले प्रम्हस्त्रों की रिलीज से पहले रिस्क मत लीजिए फिल्मों के बॉयकॉट का तो मनुट ट्रेंड से चल पड़ा है कब कौनसी फिल्म ट्रॉलर्स के निशाने पर आ जाये पता नहीं बॉलिवर्ड बॉयकॉट को लेकर बिग बी ने भी अब तंच कसा है जिसे लिएक लोग उन्हें उल्टा सीधा सुना रहे है बिग बी ने हाली में ट्वीट करके लिखा है कुछ बात इंका मन करता है पर करें तो कैसे खर बात की तो आज कल बात पन्चाती है वही एक यूजर ने तो बिग बी की फिल्म के फोटो जिसमें उन्होंने कैदियों के कप्ड़े पहने हुए हैं उसको शेयर करते हुए लिखा मात रस्क लेना अब असल में ऐसे कप्ड़ों में अच्छे नहीं लगोगे एक यूजर ने लखा जना आप जैसा करोगे वैसा भरोगे बोया पेड़ बबूल का तो नीन कहां से होए वैसे आपको बता दे प्रम्हास्त्र में अमिताब बच्चन, रनभीर कपूर, आलिया भट और मौनी रॉय हैं इस फिल्म को करंजवर ने प्रिडियूस किया है और इसके डिरेक्टर है अयान मुखर जी ये फिल्म 9 सितमबर 2022 को सिनमा घरों में रिलीज होने के लिए तैयार है वैसे अमिताब बच्चन के स्ट्वीट को बॉयकॉड ब्रम्हास्त्र से जोड कर देखा जा रहा है अब उनके स्ट्वीट पर लोग जम कर कॉमेंट कर रहे हैं एक यूजर ने लिखा है मत लीजे सर ऐसा रसकब नहीं तो प्रतिक्षा के बाहर ED वाले प्रतिक्षा करते हुए मिलेंगे एक दूसरी यूजर ने लिखा ब्रम्हास्त्र की रिलीज से पहले कोई बात मत कीजिए फिल्हाल तो ऐसा लग रहा है कि जनता बॉलिवूड के आक्टर्स को सबक सिखाने वाले मूड में आ चुकी है और कहीं ना कहीं एक तिबाद एक फिल्म को बॉयकॉड करने का ट्रेंड चल पड़ा है अब इधर पर देखते हैं कौन जुकता हैं क्या जनता फिल्मों को पसंद करती है या फिर बॉयकॉड का ही हाथ थामे रहती है या फिर आक्टर्स अपने आपको थोड़ा सब पॉलाइट करते हैं